नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में केवल 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि डिफेंस के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो जो है केवल डिफेंस के एग्जाम्स को मद्देनजर रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, जैसा कि इसमें बताया गया है army, air force, navy, RP, CRPF और जो फोर्सेस के नाम लिखे हुए हैं, अगर आप इनकी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो एंड तक देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए एक एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। तो ये वीडियो का जो पैटर्न है ओनली डिफेंस के एग्जाम में जो जनरल ड्यूटी की वीडियोस जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत का प्रथम राष्ट्रपति है। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन हैं आपके, option A Basappa Danappa Jatti, option B doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option C Abdul Kalam, option D doctor Rajendra Prasad. तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा option D doctor Rajendra Prasad. Next question होगा हमारा क्वेश्चन नंबर टू, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो यहाँ पर ऑप्शन हैं आपके, option A Mother Teresa, option B Amartya Sen, option C Rabindranath Tagore and option D Sarojini Naidu. तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा option C Rabindranath Tagore. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम अध्यक्ष थे उनका नाम क्या था? ऑप्शन है आपके, option A Womesh Chandra Banerjee, option B Pherozeshah Mehta, option C Bal Gangadhar Tilak and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा option A Womesh Chandra Banerjee. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? ऑप्शन है आपके, option A Sunita Williams, option B Kalpana Chawla, option C Rakesh Sharma and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा option C Rakesh Sharma. Question number five की तरफ चलते हैं। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके, option A Sikkim, option B Chandigarh, option C Mizoram and option D Goa. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सिक्किम। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला जो राज्य है वो है दोस्तों सिक्किम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करें।
तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के प्रथम वायसराय थे। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? ऑप्शंस हैं आपके option A Lord Canning, option B Sir John Shore, option C Lord William Bentinck and option D है आपका अर्ल कॉर्नवॉलिस। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर होगा वो है option A Lord Canning. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ऑप्शन हैं आपके option A Uma Bharti, option B Sushmita Sen, option C Indira Gandhi and option D Shrimati Sucheta Kripalani. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का correct answer option D Shrimati Sucheta Kripalani, ये भारत की प्रथम मुख्यमंत्री थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो भारत के प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? ऑप्शन होंगे आपके option A Indira Gandhi, option B Shrimati Sucheta Kripalani, option C Shrimati Pratibha Patil and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी श्रीमती प्रतिभा पाटिल। जी हाँ दोस्तों, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा पाटिल थी और श्रीमती सुचेता कृपलानी, जैसा कि आपने पिछले क्वेश्चन में देखा, ये भारत की प्रथम मुख्यमंत्री थी और इंदिरा गांधी का नाम यहाँ पर इसलिए है क्योंकि ये भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। इस क्वेश्चन में आपके तीन क्वेश्चन क्लियर होते हैं। पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, पहली महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी एंड पहली महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा पाटिल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। तो ऐसी कौन सी प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर हैं जिन्होंने दोहरा शतक बनाया है? ऑप्शन हैं आपके option A Mithali Raj, option B Anjum Chopra, option C Amit Sharma, Amita Sharma and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा option A Mithali Raj. Next question है हमारा और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्ति प्रथम भारतीय न्यायाधीश। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है? ऑप्शन है आपके doctor Nagendra Singh, option B G V Mavalankar, option C Jagdish Chandra Basu and option D R K Narayan. तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा option A doctor Nagendra Singh. तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, खासकर दोस्तों डिफेंस की जॉब के लिए। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you for watching. और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का प्रेस बटन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।